राधे राधे एवरीवन, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि परिवर्तनी एकादशी कब है, इस एकादशी का व्रत पूजन कैसे करते हैं, व्रत का पारण हमें कब करना है, यानी कि परिवर्तनी एकादशी के विषय में संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलेगी। तो देखिए, परिवर्तनी एकादशी के दिन सुबह सुबह हम एक चौकी लगा लेंगे, चौकी पर पीले रंग का वस्त्र बिछा लेंगे। अब हम अपनी पूजा शुरू करेंगे। तो सबसे पहले फूलों का आसन देकर श्री हरि विष्णु भगवान को विराजमान कर लेंगे। देखिए, देवशयनी एकादशी के दिन से श्री हरि विष्णु भगवान योग निद्रा में चले जाते हैं, यानी शयन करते हैं, और परिवर्तनी एकादशी के दिन विष्णु भगवान करवट बदलते हैं, इसलिए इसे करवटनी एकादशी या पद्मा एकादशी भी कहा जाता है। इस वर्ष यानी 2024 में 14 सितंबर दिन शनिवार को परिवर्तनी एकादशी का व्रत किया जाएगा। तो यहाँ पर हमने विष्णु भगवान को विराजमान कर लिया है। अगर आप लड्डू गोपाल जी की सेवा करते हैं तो लड्डू गोपाल जी को भी विराजमान कर लीजिएगा। और देखिए, साइड में ही जो एक लोटे में फूल रखे हुए हैं, ये पूजा का कोई पार्ट नहीं है, मैंने ऐसे ही सजाने के लिए रख दिया था, तो इसे देख के कंफ्यूज नहीं होइएगा। अब हम गणेश जी को विराजमान कर देंगे। इस तरह से हम एक चौकी लगा लेंगे। चौकी लगाने के बाद हम अपनी पूजा शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम भाव रूप में सभी को स्नान करा देंगे। तो जल के छींटे लगाकर हम भाव रूप में सभी को स्नान करा देंगे। उसके बाद फिर हम देसी घी का दीपक जलाएंगे। आप देसी घी का या तिल के तेल का दीपक यहाँ पर जला सकते हैं। फिर हम हाथ जोड़कर संकल्प करेंगे, हे भगवान, आज मैं आपके निमित्त ये व्रत पूजा कर रही हूँ या कर रहा हूँ, आप मेरी पूजा को स्वीकार करें और कोई गलती रह जाए तो क्षमा करें। इस तरह से संकल्प करने के बाद फिर हम सभी को वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित कर देंगे। जल के छींटे लगाकर हमने सबको स्नान करा दिया था। अब हम वस्त्र समर्पित करेंगे। अगर आपके पास जनेऊ है तो जनेऊ भी समर्पित कर सकते हैं, नहीं तो सिर्फ कलावा समर्पित कर सकते हैं। भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष में आने वाली एकादशी को परिवर्तनी एकादशी कहा जाता है। इसे पद्मा एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। जब भी हम कोई एकादशी का व्रत करते हैं तो भगवान को भी हम अन्न का भोग नहीं लगाते और स्वयं भी अन्न ग्रहण नहीं करते हैं। तो इसमें फलाहार का ही भोग लगा जाता है और फलाहार ही ग्रहण किया जाता है। चंदन से हम भगवान को तिलक लगाएंगे। उसके बाद फिर हम तिल समर्पित करेंगे। एकादशी के व्रत में चावल का उपयोग किसी भी तरह से नहीं करते हैं। चावल की जगह तिलक पर हम तिल लगाते हैं। और आप दिए में भी तिल जरूर डालना, क्योंकि जितने तिल चटकेंगे उतने हमारे कष्ट कटेंगे। इसके बाद फिर हम फूल समर्पित कर देंगे। जो भी फूल आपको मिल जाए आप वो फूल समर्पित कर सकते हैं। अब देखिए, गणेश जी को हमें अलग से भोग समर्पित करना है, क्योंकि गणेश जी के भोग में तुलसी नहीं डाली जाती है। तो यहाँ पर गणेश जी को हम अलग से भोग समर्पित करेंगे। श्री हरि विष्णु भगवान, लड्डू गोपाल जी को हम अलग से भोग समर्पित करेंगे, क्योंकि उन्हें हम तुलसी युक्त भोग समर्पित करते हैं। तो यहाँ पर हम तुलसी युक्त भोग समर्पित कर देंगे। भोग में हमें फलाहार भोग समर्पित करना है। आप ड्राई फ्रूट समर्पित कर सकते हैं, ऋतु फल आप समर्पित कर सकते हैं, दूध से बनी हुई मिठाई का भोग भी आप लगा सकते हैं। उसके बाद हम जल समर्पित कर देंगे। यथासंभव हम दक्षिणा समर्पित करेंगे। उसके बाद हमें कथा सुननी है, तो कथा सुनने के लिए एक लोटा जल लेंगे। अपने हाथ में फूल और थोड़े से तिल लेकर हम परिवर्तनी एकादशी का व्रत कथा सुनेंगे। व्रत कथा की वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगी, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी या इस वीडियो के एंड स्क्रीन पर भी आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से सुन लेना।
कोई भी व्रत तभी पूर्ण होता है जब हम कथा सुनते हैं, तो कथा आप जरूर सुनिएगा। कथा सुनने के बाद जो फूल और तिल हमने लिए हैं वो हम श्री हरि विष्णु भगवान के चरणों में समर्पित करेंगे और जल के लोटे में हम तिल डाल देंगे। इस तरह से कथा पूर्ण हो जाएगी। कथा पूर्ण करने के बाद फिर हमें आरती करनी है, तो धूप दीप से बहुत ही प्रेम पूर्वक हम आरती करेंगे। पहले गणेश जी की आरती करेंगे, उसके बाद हम श्री हरि विष्णु भगवान की आरती करेंगे। बहुत ही प्रेम पूर्वक आरती करने के बाद हाथ जोड़कर पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए श्री हरि विष्णु भगवान से प्रार्थना करेंगे। इस तरह से हमारी सुबह की जो एकादशी की पूजा है वो पूर्ण हो जाएगी। पूजा करने के बाद जो जल का लोटा है ये हम सूर्य देवता को अर्घ दे देंगे और जो भी भोग प्रसाद हमने समर्पित किया है ये हम घर में सभी सदस्यों को बांट देंगे। इस तरह से सुबह की पूजा पूर्ण हो जाएगी। पूजा करने के बाद दिन में आप चाय पानी पी सकते हैं, फल भी खा सकते हैं। सोना नहीं है क्योंकि एकादशी व्रत में कभी भी सोया नहीं जाता है, तो दिन में आप सोइएगा नहीं, श्री हरि विष्णु भगवान का ध्यान कीजिएगा और फल फ्रूट चाय वगैरह आप ले सकते हैं। शाम के समय हमें दोबारा यहाँ पर इसी चौकी पर आरती करनी है, दिया जला के आरती कीजिएगा और जो भी फलाहार आपने बनाया है उसका भोग समर्पित कीजिएगा। इस तरह से शाम को भी हमें पूजा जरूर करनी है। इस व्रत में रात्रि जागरण का बहुत ज़्यादा महत्व होता है, तो हो सके तो आप रात्रि जागरण कर लीजिए, लेकिन पूरी रात जगना पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो आप दो, पाँच, सात श्री हरि विष्णु भगवान के भजन जरूर कर लीजिएगा। भजन नहीं आते हैं, फोन पे भजन चला के भी आप सुन सकते हैं, इसका बहुत ज़्यादा महत्व होता है। फिर अगले दिन यानी द्वादशी के दिन हमें व्रत का पारण करना है। तो चलिए अभी मैं आपको पारण का शुभ समय बता देती हूँ। परिवर्तनी एकादशी व्रत का पारण 15 सितंबर सुबह छह बजकर सत्रह मिनट से नौ बजकर दस मिनट तक किया जाएगा। तो ये समय रहेगा, आप इसमें व्रत का पारण कर लीजिएगा। अगर पारण जिस टाइम पर आप करते हैं उस टाइम तक अगर भोजन तैयार नहीं हुआ है तो आप क्या करेंगे कि जो दान देना है ना वो दान निकाल के पूजा कर लेंगे हम। और पारण के टाइम पर इस शुभ समय पर आप एक चावल का दाना अपने मुख में डालकर पानी पी सकते हैं, यानी कि पारण की विधि हो जाएगी। उसके बाद फिर आप जब भी खाना बने खाना खा सकते हैं। द्वादशी के दिन चावल खा के ही पारण किया जाता है और चावल का दान भी जरूर किया जाता है। तो द्वादशी के दिन पारण कैसे करेंगे इसका सेपरेट वीडियो मैंने चैनल पर डाला हुआ है, आप वो देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आई होप परिवर्तनी एकादशी से संबंधित सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। आज का ये वीडियो अगर आपके लिए यूजफुल हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। राधे राधे।